So good day to all guys. इस वीडियो में कंप्लीट monitoring टूल की सीरीज़ में स्टार्ट कर रहा हूँ। डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के monitoring tools को लेकर मैं कंप्लीट ये सीरीज़ आप लोगों को प्रोवाइड करूँगा। एंड बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये कोई भी एरिया में आप काम कर रहे हो, आईटी फील्ड में काम कर रहे हो, आज के समय के हिसाब से अगर monitoring आपको आती है तो डेफिनेटली एक कंपनीज के लिए काफ़ी प्रोडक्टिव आप हो सकते हैं। तो ये पूरी सीरीज जो है इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के tools, एल्गोरिदम को लेकर मैं बात करूंगा, उनका डिमॉन्स्ट्रेशंस करके दिखाऊंगा। सो आई होप ये पूरी सीरीज जो भी होगी, I don't know कितनी वीडियोस बनेंगी, बट इसके अंदर मैं क्या-क्या आप लोगों को प्रोवाइड करने वाला हूँ अभी आप लोगों को पता चल जाएगा। ओके, एंड ये पूरी सीरीज काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। डेफिनेटली मैं बार-बार आप लोगों से रिक्वेस्ट ये करूँगा कि ये पूरी सीरीज, चाहे आप सी सी एन ए की फील्ड से हो, सिस्को के अलावा आप अदर कोई माइक्रोसॉफ्ट का, क्लाउड का या लाइनक्स का, किसी भी फील्ड से आप प्रिपरेशन कर रहे हो, जॉब कर रहे हो, आईटी प्रोफेशनल्स हो, तो ये जो सीरीज़ है काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाला है। सो एग्जैक्टली इस सीरीज़ में मैं आप लोगों को क्या-क्या प्रोवाइड करने वाला हूँ, एक-एक करके मैं सारी डिस्कशन या सारे टॉपिक को कवर कर लेता हूँ। एंड डेफिनेटली बहुत दिन बाद मैं लाइव शूट करने का मन किया तो कह रहा कि चलो ठीक है, है ना। सी सी एन ए सर्वर का, लाइनक्स का, एथिकल हैकिंग का बैच स्टार्ट हो रहा है, हर वीक आप इनरोल कर सकते हो। एंड अभी इस वीक एडमिशन स्टार्ट हो गए हैं 70-80% DISCOUNT के साथ। तो आप WhatsApp नंबर पर स्क्रीन पर दिख रहा होगा, डिस्क्रिप्शन में है, आप जाकर ज्वाइन कर लें। ओके, network monitoring क्या है, आइए computer स्क्रीन पर चलते हैं और देखते हैं क्या-क्या होता है network monitoring और कैसे फंक्शन करता है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे इंपॉर्टेंस आप लोगों को बता दूं। सबसे पहले यहाँ पे आप लोगों को इंपॉर्टेंस बता देता हूँ कि why network monitoring is important tool nowadays. आज के समय के हिसाब से ये network monitoring क्यों इतना इंपॉर्टेंट है। सिंपल, network मैनेजमेंट सिस्टम के लिए network monitoring काफ़ी इंपॉर्टेंट टूल है। मेंटेनिंग network इशू, जो भी कंपनीज के इन्वायरमेंट में या network में हमारी टोपोलॉजी में multiples of networking devices use होती हैं, उनके अंदर जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं उन सारी प्रॉब्लम्स को हम लोग क्या कर सकते हैं, इजीली डिटेक्ट कर सकते हैं, मॉनिटर कर सकते हैं। Easy to manage and troubleshoot any network. Okay, easy to manage हो जाता है कंपनी का network अगर वहाँ पे 100 क्लाइंट्स लगे हुए हैं, 2 सर्वर लगा हुआ है, 4 राउटर्स लगे हुए हैं, है ना, ऐसे बड़ा सा network है तो इजी हो जाता है कि आप एक एक डिवाइस पर जाकर उसकी डिटेल्स चेक करेंगे, उसकी यूटिलाइजेशन, सीपीयू, बैंडविड्थ, सारी चीज़ें तो not possible. Okay, and during this series मैं आप लोगों को सारी डिमॉन्स्ट्रेशन डिटेल्स भी दिखाऊंगा, troubleshooting सारी चीज़ें करके दिखाऊंगा। network में जो भी हमें प्रॉब्लम्स होती हैं उन सभी चीज़ों को, अ, मैनेज करेंगे, देखेंगे कैसे क्या है। सो troubleshooting वगैरह में काफ़ी बेस्ट आपको, जैसे कि एक सेंट्रल पॉइंट आपको मिल जाएगा और एक सिंगल डैशबोर्ड से आप कंप्लीट आर्किटेक्चर मॉनिटर कर सकते हो, निगरानी रखना जिसको बोलते हैं। Okay, next, easy to expand your network, like if you want to expand your network and, uh, add some more devices, then definitely network monitoring आपको उसमें भी हेल्प करेगा।
Reliable and secure communication और ट्रांसमिशन, जो भी हमारी इंफॉर्मेशन होती है like one PC to another PC या एक network से हमारे कोई बाहर के network में जो भी कम्युनिकेशन होता है, बहुत आसानी से हम उसको ट्रैक कर सकते हैं, अपने पैकेट्स को चेक कर सकते हैं कहाँ पे क्या प्रॉब्लम्स है क्या नहीं है। ओके, तो ये सारी डिटेल्स हमें देखने को मिलती है। क्विक प्रॉब्लम डिटेक्शन, बहुत ही क्विकली, मतलब कि एक सिंगल डैशबोर्ड से आपको computer जो भी network में आप काम करो वहाँ की जो भी 50 डिवाइसेस हैं, 100 डिवाइसेस हैं, इनका पूरा का पूरा एक सेंट्रल पॉइंट पर आपको monitoring मिला हुआ है। देन डेफिनेटली हेल्प करेगा आपको क्विक प्रॉब्लम डिटेक्शन में। अगर कोई भी प्रॉब्लम होता है या कोई डिवाइस डाउन हो जाती है तो easily आपको यहाँ पे अलर्ट मैसेज मिल जाएगा। आपको उस डिवाइस के यूजर द्वारा मेल रेज करना, टिकट रेज करना एंड जो भी है मतलब वो डिवाइस अगर लॉग इन नहीं है या जो भी है मतलब डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के उस पर कोई अवेलेबल नहीं है या उसका स्टेटस नहीं है, आपको लाइव या फिजिकल डिवाइस जाकर चेक करेंगे तो नहीं पता चलेगा। देन इस पॉइंट ऑफ व्यू से network monitoring जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। Simulate real user traffic, exactly जो भी हमारी रियल ट्रैफिक है कहाँ आ रही है कहाँ जा रही है, हम उसको सिमुलेट कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं एंड मॉनिटर कर सकते हैं इनकमिंग आउटगोइंग ट्रैफिक को, आइडेंटिफाई कर सकते हैं थ्रेट्स को कि कोई भी इंट्रूडर या अवैध तरीके से हमारे network के अंदर तो एंट्री नहीं ले लिया। ये भी सारी चीज़ें आप प्रॉब्लम जो डिटेक्शन होता है ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। एंड इवन इतना ही नहीं, अगर आप justify your network upgradation, like if you want to upgrade your network, कि अभी हमारा जो काम चल रहा था वो एक्स वाई जेड सीरीज के राउटर से और छोटा सा मॉडम एंड बेसिक चल जा रहा था, बट उसको एक्सपेंड करना है, बड़े लेवल पर लेकर जाना है, देन डेफिनेटली network monitoring आपको हेल्प करेगा टोपोलॉजी समझने में, क्या बेस्ट होगा आपके लिए। ओके, यूटिलाइजेशन कहाँ पे प्रॉब्लम कर रहा है, बैंडविड्थ कहाँ पे डाउन हो रही है, एग्जैक्टली हमें बैंडविड्थ को इंक्रीज करना चाहिए, अपग्रेड करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। ओके, तो ये सारी प्रॉब्लम्स का एक सिंगल सोल्यूशन है monitoring. ओके, नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें, network monitoring keeps monitoring the network traffic for inside and outside. Okay, जो भी हमारा इनकमिंग एंड आउटगोइंग ट्रैफिक होता है एक network में, उन सभी को मॉनिटर करने में हेल्प करता है। इसके लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के tools आपको आ, मिल जाते हैं। मैं कुछ tools के अभी डिटेल्स भी बता देता हूं जो कि पेड है but free of cost trial version के लिए मिलता है। हम लोग उसको प्रॉपर तरीके से मैं आपको दिखाऊंगा कैसे यूटिलाइज करना है। एंड देन आप इंटरप्राइज में किसी कंपनी में काम कर रहे हैं तो देन डेफिनेटली आप बोल सकते हो कि yes you have knowledge और you have skill to monitor the network. Okay, and network monitoring track bandwidth usage by network users. अब मान लिया कि आपने दो एमबीपीएस का कनेक्शन अपनी कंपनी में लगा रखा है, आपके वहाँ पचास यूजर काम करते हैं, एग्जैक्टली बैंडविड्थ आपकी कहाँ जा रही है या <clears throat> जो भी हमारे यूजर हैं वो कहाँ पे बैंडविड्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, कौन सा यूज़र ज़्यादा से ज़्यादा बैंडविड्थ यूटिलाइजेशन कर रहा है, या हमारे सर्वर लगा हुआ है तो उसको बैंडविड्थ ज़्यादा मिले बाकियों को कम मिले, ये सब चीज़ें ट्रबल शूट एंड मॉनिटर तभी कर सकते हैं जब एग्जैक्टली आप एक नज़र में सारी डिवाइसेस को देख पाएँ। ओके, तो ये सब यहाँ पे हेल्प मिलती है देखने में, समझने में। Network administrator maintain quality of service. Okay, मतलब अगर एक एडमिनिस्ट्रेटर है और उसको monitoring टूल मिलता है then definitely quality of service improve होगी, कंपनी का इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव होगा, वर्क इन्वायरमेंट इंप्रूव होगा एंड बोल सकते हैं कि वहां पे प्रोडक्टिव होगा, कंपनी ग्रो करेगी, ये सारी चीजें होती हैं। सो, यहाँ पे एक मैं गूगल पेज ओपन करता हूँ और गूगल पेज में जब भी मैं यहाँ पे टाइप करूंगा लाइक network monitoring लिस्ट, तो इस तरीके का कुछ पेज मिल जाएगा। No need to visit on Google page, मैं यहाँ पे बता दे रहा हूँ। बाकी आप नेक्स्ट जो भी लैब आप लोगों को मिलेगी उसके हिसाब से आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे। तो सबसे पहला अगर मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखाऊं, सो फर्स्ट एग्जांपल है यहाँ पे solar winds network performance monitoring. ये भी एक टूल है जिसके थ्रू हम लोग network को मॉनिटर करते हैं। निंजा वंस, ओके, ये भी हमारा एक network monitoring टूल है। डेटा डॉग, ऑकीबो सॉरी ऑपकियो, ऑपकियो करके कुछ यहाँ पे है। Manage engine and on manager करके यहाँ पे है। Site twenty four into seven network monitoring करके आ जाता है। एवुक करके आ जाता है, ट्रैक एटेरिया करके जो भी लिखा हुआ है प्रोनाउंस कर लेना आप लोग, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। एंड इतना ही नहीं, P R T G monitoring tool आ जाता है, Wireshark free open source tool आ जाता है, स्प्लंक टूल आ जाता है and different different types of tools available होते हैं जिसको हम लोग चाहें तो अपने network की यूटिलाइजेशन के लिए, ग्रो करने के लिए, अपने रिलायबिलिटी के लिए, इंटीग्रिटी के लिए, बैंडविड्थ मेंटेनेंस के लिए, and troubleshooting of network, upgradation, okay, everything, सब कुछ with the help of network monitoring हम लोग चेक कर सकते हैं। तो ये वीडियो सिर्फ इंट्रोडक्शन पर्पस के लिए था, आप लोगों को बताना था कि what is the importance of network monitoring tools and network monitoring का क्या इंपॉर्टेंस होता है। एंड आई होप आपको समझ में आ गया होगा। आगे से लैब डेमोन्स्ट्रेशन तो पूरी सीरीज मैं यहाँ पे स्टार्ट कर रहा हूँ, सो डेफिनेटली आपको पसंद आएगा। इस वीडियो को शेयर करेंगे उन लोगों तक जो भी आपके फ्रेंड्स हैं आईटी फील्ड में काम करते हैं, एंड लाइक करेंगे वीडियो को और कमेंट जरूर कर लेंगे वीडियो कैसा लगा, सीरीज आपको पसंद आई या इस सीरीज को आप देखना चाहते हैं। डेफिनेटली उस यूजर व्यू के अकॉर्डिंग या रिव्यू के अकॉर्डिंग मैं आगे वीडियोस आप लोगों को प्रोवाइड करूंगा। नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू सो मच.